This is Jay और आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं जितने भी ट्रिपल आई कॉलेजेस हैं इंडिया में उनके ओपनिंग एंड क्लोजिंग रैंक के बारे में। तो देखा जाए यार ऑल ओवर इंडिया में 25 ट्रिपल IITs ऐसे हैं जो कि गवर्नमेंट है और थ्री जो ऐसे हैं जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हैं जो कि प्राइवेट हैं, पर सारे अच्छे हैं तो मैं सबका रिव्यू करूंगा पूरे डिटेल में। तो लेट्स स्टार्ट। तो यार सबसे पहले नंबर 28 से स्टार्ट करते हैं। जो 28 नंबर पे है वो है Indian Institute of Information Technology Senapati, जो मणिपुर में है। इसके अगर कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए जो कॉलेज है वो एक लाख बीस हज़ार पे बंद हो जाता है और क्या है कि चलो कि एक लाख बीस हज़ार से एक लाख पच्चीस हज़ार तक जाता है। ओबीसी की बात करें तो यार एक लाख तिरपन हज़ार तक जाता है और एस सी एस टी के लिए बात करें तो तीन लाख तीस हज़ार पे जाके बंद हो जाता है। चलिए let's move to other college. Number twenty seven पे जो हमारा कॉलेज आता है वो I I T, triple I T Bhagalpur है जो कि बिहार में है। अगर हम इसकी जनरल कट ऑफ की बात करें तो ये वन, जनरल के लिए one lakh thirty five thousand तक जाता है और ओबीसी के लिए ये one lakh fifty three thousand तक जाता है। एस सी एस टी की बात करें तो यहाँ पे थ्री पॉइंट वन लाख तक कट ऑफ जाता है। ये लास्ट कट ऑफ है। अगर इस कॉलेज की टोटल फी की बात करें तो यार वन लाख फिफ्टी थाउजेंड है including hostel and mess. Move on to number twenty six. अगर हम ट्वेंटी सिक्स ट्रिपल I T की बात करें तो यार ट्रिपल I T Agartala है जो कि त्रिपुरा में स्थित है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए एटी सिक्स थाउजेंड पे क्लोज आता है और ओबीसी के लिए वन लाख फिफ्टीन थाउजेंड तक जाता है। एस सी एस टी के लिए इसका कट ऑफ जो है वो टू लाख सिक्सटी सेवन थाउजेंड तक जाता है। Move on to next college जो हमारा है वो कॉलेज नंबर अगर आ, बात करें तो 25 जो कि ट्रिपल I T Bhopal है, एमपी में है। कट ऑफ की बात करें तो यार जनरल के लिए सिक्सटी फोर थाउजेंड जाता है, ओबीसी के लिए नाइन्टी नाइन थाउजेंड जाता है और एस सी एस टी के लिए टू लाख सेवेंटी थाउजेंड पे क्लोज आता है। चलिए यार बढ़ते हैं नेक्स्ट कॉलेज की तरफ जो कि ट्वेंटी फोर नंबर पे आता है ट्रिपल I T Ranchi. ठीक है, iiit नहीं ट्रिपल I T Ranchi है, सॉरी बाय मिस्टेक। जनरल की बात करें तो सिक्सटी थाउजेंड पे क्लोज आता है, ओबीसी की बात करें तो नाइन्टी नाइन थाउजेंड पे क्लोज होता है और एस सी एस टी के लिए बात करें तो टू लाख सिक्सटी थाउजेंड पे क्लोज होता है। चलिए move on to next college. अगर हम बात करें तो ट्वेंटी थ्री नंबर पे आता है ट्रिपल I T Guwahati जो कि आसाम में है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए फोर्टी थ्री थाउजेंड तक जाता है, ओबीसी के लिए सेवेंटी थ्री थाउजेंड तक जाता है और एस सी एस टी के लिए टू पॉइंट फोर्टी एट लाख मतलब टू लाख फोर्टी एट थाउजेंड तक जाता है। चलिए यार गाइस आगे बढ़ते हैं और नंबर ट्वेंटी टू पे जो हमारा कॉलेज आता है जो ट्रिपल I T Una Himachal में स्थित है। जनरल के लिए ये फिफ्टी फाइव थाउजेंड पे क्लोज जाता है, ओबीसी के लिए नाइन्टी सिक्स थाउजेंड तक जाता है और एस सी एस टी के लिए टू लाख फोर्टी थाउजेंड पे जाता है। गाइस अगर बात करें नंबर ट्वेंटी वन पे तो ये आता है ट्रिपल I T Kalyani जो कि वेस्ट बंगाल में स्थित है। कट ऑफ की बात करें तो यार जनरल के लिए ये थर्टी सिक्स थाउजेंड रैंक तक जाता है और अगर हम इसकी ओबीसी रैंक की बात करें तो ओबीसी के लिए फोर्टीन थाउजेंड रैंक, ये ओबीसी कैटेगरी रैंक में फोर्टीन थाउजेंड तक जाता है जो कि मैं पर्टिकुलर कैटेगरी की बात करता हूँ। अगर एस सी एस टी की बात करें तो ये एट थाउजेंड तक जाता है। यहाँ भी S C S T particular category की बात हो रही है। तो गाइस बढ़ते हैं और आगे नंबर ट्वेंटी पे जो हमारा कॉलेज आता है वो ट्रिपल आईटी सोनीपत है, जो कि हरियाणा में स्थित है। अगर हम इस कॉलेज की बात करें तो जनरल के लिए थर्टी वन थाउजेंड पे क्लोज आता है, ओबीसी के लिए सिक्सटी थाउजेंड पे क्लोज आता है और एस सी एस टी के लिए टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड पे क्लोज आता है। ये सी आर एल रैंक है, ठीक है, जो ओपन रैंक सबके लिए होता है। बात करें यार 19 नंबर के कॉलेज के लिए जो ट्रिप जो 19 नंबर पे है वो ट्रिपल आईटी पुणे है, जो कि महाराष्ट्र में है। कॉलेज की कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए 51,000 तक जाता है, ओबीसी के लिए 77,000 तक जाता है और एस सी एस टी के लिए 2 लाख तक जाता है। Move on to next college. अगर हम 18 पे बात करें तो ट्रिपल आईटी हमारा सूरत है। अगर हम इसके कट ऑफ को देखें तो जनरल के लिए 49,000 पे क्लोज आता है, ओबीसी के लिए 85,000 तक जाता है और एस सी एस टी के लिए टू लाख सेवेंटी टू थाउजेंड तक जाता है। चलेगा इस आगे बढ़ते हैं और नंबर 17 पे जो हमारा कॉलेज आता है वो ट्रिपल आईटी कोट्टायम है, जो कि केरला में स्थित है। अगर हम जनरल रैंक की बात करें तो 33,500 पे ये क्लोज हो जाता है। ओबीसी रैंक की बात करें तो 12,600 रैंक पे क्लोज आता है। ओबीसी कैटेगरी रैंक की यहाँ पे बात हो रही है। एस सी एस टी का इसका कट ऑफ जो है वो 9,000 तक जाता है। चलिए गाइस आगे बढ़ते हैं। नंबर 16 पे जो आता है हमारा ट्रिपल आईटी डी एम, जो कि है Indian Institute of Information Technology Design and Manufacturing, जो कि कुरनूल में है, आंध्रा में। कट ऑफ की बात करें तो जनरल रैंक के लिए 35,000 तक जाता है, ओबीसी के लिए 13,000 पे क्लोज आता है और ओबीसी कैटेगरी की बात हो रही है यहाँ पे। और एस सी एस टी की अगर बात करें तो 7400 पे ये क्लोज आता है। चलेगा इस आगे बढ़ते हैं। नंबर 15 पे जो हमारा कॉलेज आता है वो है ट्रिपल आईटी बड़ौदा, जो कि गुजरात में स्थित है। नंबर 15 पे मैंने इसे क्यों रखा है कि बहुत सारे चीज़ों को लेके मैं चल रहा हूँ, यहाँ पे बस कट ऑफ इंपॉर्टेंट नहीं है, N I N I R F ranking और कॉलेज रिव्यू भी इंपॉर्टेंट है। तो सब कुछ कंक्लूड करके ये मैंने जो पॉइंट कंसिडर किया है वो आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा। तो जनरल रैंक की लिस्ट की बात करें तो 55,000 पे क्लोज आता है, ओबीसी के लिए करें तो 88,000 तक जाता है और एस सी एस टी के लिए two lakh fifty seven thousand पे क्लोज होता है। चलेगा इस नंबर 14 पे जो हमारा कॉलेज आता है ट्रिपल आईटी का, वो है ट्रिपल आईटी डीएम कांचीपुरम, जो कि तमिलनाडु में है, ठीक है। Indian Institute of Information Technology Kanchipuram design and manufacturing. Cut off की बात करें तो जनरल के लिए बहुत कम कट ऑफ है, देखिए 31,000 पे क्लोज हो जा रहा है। ओबीसी के लिए बात करें तो यार 10,000 पे ही क्लोज हो जा रहा है, जो कि इसकी कैटेगरी रैंक है, ठीक है। यहाँ पे 10,534 है। और एस सी एस टी के लिए अगर बात करें तो 7500 पे क्लोज आ रहा है, जो कि कैटेगरी रैंक है, ठीक है। तो यार नंबर थ्री थर्टीन पे जाते हैं, जो कि ट्रिपल आईटी नागपुर महाराष्ट्र, काफ़ी अच्छा कॉलेज है। अगर कट ऑफ की बात करें तो इसका कट ऑफ जनरल के लिए देखिए 64,000 तक जाता है, फिर भी ये 13 नंबर पे स्टैंड करता है बहुत सारी चीज़ों को फैक्टर को जोड़ के। ओबीसी के लिए इसका कट ऑफ 14,000 पे कैटेगरी रैंक में क्लोज होता है। और एस सी एस टी की बात करें तो 92,000 पे, सॉरी 9200 कैटेगरी रैंक पे जाता है। तो ये भी काफ़ी अच्छा कॉलेज है, आप इसे कंसिडरेशन में ले सकते हैं। Move on to next college. अगर हम नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो 12 नंबर पे जो हमारा कॉलेज आता है वो ट्रिपल आईटी Dharwad, जो कि कर्नाटका में स्थित है। अगर हम किसी कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए 37,000 तक जाता है, ओबीसी के लिए 14,000 कैटेगरी रैंक में क्लोज आता है और एस सी एस टी के लिए 8,500 कैटेगरी रैंक में क्लोज होता है। तो चलिएगा इस 11 नंबर पे कॉलेज पे आते हैं जो कि है ट्रिपल आई टी कोटा। बहुत सारे लोग जो कोटा में तैयारी करते हैं IITs की, उनके लिए कोटा छोड़ना काफ़ी डिफिकल्ट होता है, तो वो ट्रिपल आई टी कोटा एक ऑप्शन लेके चलते हैं। तो कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए 33,590 पे क्लोज हो जाता है और ओबीसी के लिए बात करें तो 13,000 पे क्लोज होता है, एस सी एस टी के लिए 7,400 पे क्लोज हो जाता है। Move on to next college जो कि हमारा ट्रिपल आई टी त्रिची है, जो कि तमिलनाडु में है। कट ऑफ इसके भी काफ़ी लो जाते हैं, जनरल के लिए 37,000 पे क्लोज होता है, ओबीसी के लिए जो इसका कट ऑफ है वो 50,000 जाता है और जो एस सी एस टी का कट ऑफ है वो 1,36,000 तक जाता है। तो गाइस बढ़ते हैं नेक्स्ट वीडियो की नेक्स्ट कॉलेज की तरफ जो कि नंबर 9 पे, अब टॉप 10 हमारा स्टार्ट हो गया है। तो नंबर 9 पे आता है ट्रिपल आई टी डी एम जबलपुर, जो कि है मध्य प्रदेश में। कट ऑफ की बात करें तो यार जनरल रैंक के लिए 23,000 पे क्लोज होता है, ओबीसी रैंक के लिए 85,000 पे क्लोज होता है और अगर एस सी एस टी रैंक की बात करें, कैटेगरी रैंक दी है 5,500, ठीक है, वहाँ पे ही क्लोज हो जाता है। तो चलिएगा इस आगे बढ़ते हैं। नंबर 8 पे जो है वो triple I triple I T Sri City है, जो कि आंध्र प्रदेश में है। काफ़ी अच्छा कॉलेज है, ना सिर्फ कट ऑफ को इसमें ध्यान रखना चाहिए बल्कि इसका कैंपस काफ़ी बढ़िया है। कट ऑफ तो इंपॉर्टेंट है ही, plus M H R D N I R F ranking भी काफ़ी अच्छी मिली हुई इस कॉलेज को। जनरल के लिए बात करें तो 27,000 पे कॉलेज क्लोज हो जा रहा है। ओबीसी के लिए बात करें तो यार 11,000 तक जा रहा है कैटेगरी रैंक में, और एस सी एस टी के लिए बात करें यार तो 7,500 तक जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे 7,500 है, 75,000 नहीं है, तो इसे यहाँ पे बाई मिस्टेक हो गया है, ठीक है, कंसिडरेशन करिए इसका। यार नंबर 7 पे अगर हम मूव करें तो हमारा ट्रिपल आई टी भुवनेश्वर आता है। क्यों इस कॉलेज को नंबर 7 पे रखा गया है, इसमें काफ़ी सारे फैक्टर्स हैं। देखिए इसमें पहली बात तो यह है कि 50% सीट्स जो होती हैं वो उड़ीसा स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व होती है और 50% जो सीट्स होती हैं वो ऑल इंडिया कैटेगरी पे रखी जाती है। तो इसमें कोई भी कास्ट बेस्ड सिस्टम नहीं है। अगेन ये उन टॉप 3 में आता है जो ट्रिपल आई टी से हट के, मतलब जो इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है उनमें आता है, जिनमें कास्ट सिस्टम नहीं है, उनमें सीधा जनरल रैंक पे एडमिशन होता है। अगर इसमें आपका 65,000 ओपन रैंक है तो आपको इजीली ये कॉलेज मिल जाएगा। Move on to the next college, number 6 पे no doubt triple I T Lucknow आता है, जो कि यूपी में स्थित है। कट ऑफ की बात करें तो काफ़ी लो कट ऑफ जाता है, ट्वेंटी फाइव थाउ-, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, मतलब 25,000 के अंदर अंदर इसका देख सकते हैं आप जनरल क्लोज आता है बिल्कुल, ठीक है। ओबीसी की बात करें तो यार 9,700 कैटेगरी रैंक में क्लोज आता है, मतलब 9,700 अगर आपका ओबीसी कैटेगरी रैंक है तो आपको ये कॉलेज मिल सकता है। एस सी एस टी के लिए बात करें तो 4,200 जो उनकी कैटेगरी रैंक है उसमें ये कॉलेज आके क्लोज होता है। तो move on to next college. अगर हम नेक्स्ट कॉलेज की बात करें तो अगेन नंबर फाइव पे आता है ट्रिपल आई टी दिल्ली, जो कि है international institute of information technology. Again काफ़ी अच्छा कॉलेज में आ जाता है, ना सिर्फ कैंपस, कट ऑफ सब कुछ में आगे आता है। तो बात करें यार जनरल रैंक पे, तो जनरल रैंक में इसमें अलग-अलग फैक्टर्स हैं इसको पहचानने में। तो सबसे पहला फैक्टर ये है कि यार यहाँ पे दो चीज़ों आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। एक तो होम स्टेट और एक अदर स्टेट। अगर आप होम स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपकी जनरल की कट ऑफ जो होती है वो 18,000 तक जाती है। अगर अदर स्टेट जाते हैं, अदर, आप अदर स्टेट से हैं तो आपकी अदर स्टेट रैंक काउंट होगी जो कि 5500 तक जाता है। ओबीसी के लिए भी सेम रैंक, सेम चीज़ है। अगर आप होम स्टेट से हैं तो 1.7 लाख मतलब 1,70,000 तक आपको ये कॉलेज मिल जाएगा। और अगर अदर स्टेट से हैं तो अदर स्टेट रैंक 17,000 तक जाता है। एस सी एस टी के लिए भी सेम है, होम स्टेट के लिए लगभग 3 लाख तक मिल जाता है और अदर स्टेट के लिए 1.15 मतलब 1,15,000। तो आपने देखा इसमें होम स्टेट कोटा अप्लाई होता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात थी। तो move on to next college जो कि नंबर 4 पे हमारा आता है, ट्रिपल आई टी ग्वालियर। अगेन बहुत बढ़िया कॉलेज है और बहुत पुराना कॉलेज, 1997 से बना हुआ है। कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए बस 11,000 पे क्लोज आता है, मतलब 11,000 लास्ट कट ऑफ जाती है जनरल के लिए। ओबीसी के लिए बात करें तो 4,500 पे कॉलेज क्लोज आता है और एस सी एस टी की बात करें तो 2,600 पे ये कॉलेज क्लोज आता है कैटेगरी रैंक में। यहाँ पे ओबीसी और एस सी एस टी की कैटेगरी रैंक है। तो गाइस देख सकते हैं कितना बढ़िया कॉलेज है triple I T Gwalior. Move on to number third. अब हम टॉप 3 में आ चुके हैं। तो नंबर थर्ड पे जो हमारा कॉलेज है वो है triple I T Allahabad. Again UP का one of the top college कह सकते हैं। IIT कानपुर और इंक्लूडिंग एच बी टी यू और ट्रिपल आई टी इलाहाबाद, ये बहुत अच्छे कॉलेज यूपी में माने जाते हैं। कट ऑफ की बात करें तो जनरल के लिए ये बस 12,000 पे क्लोज हो जाता है, ओबीसी के लिए 9,000 कैटेगरी रैंक है और एस सी एस टी के लिए 3,900 है। ठीक है गाइस, तो move on to next college जो हमारा नंबर थ्री पे, नंबर टू पे जो कॉलेज आता है वो है ट्रिपल आई टी बैंगलोर। ये अगेन उनमें आता है जो कि इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, international institute of information technology है, ना कि गवर्नमेंट कॉलेज है। ठीक है, तो ये प्राइवेट सेक्ट प्राइवेट कॉलेज में आता है। अगर N I R F ranking की बात करें तो सिक्सटी फाइव, 65 है इसकी और मिनिमम स्कोर जो इसमें चाहिए वो 220 चाहिए JEE MAINS में। अगेन इसमें कोई भी कास्ट रिजर्वेशन सिस्टम है नहीं ऐसा। हॉस्टल की बात करें तो 76,000 फीस है, टोटल फी 1,64,000 है, हॉस्टल 76 मतलब अप्रॉक्स आपका 2 लाख प्लस इसमें आएगा। एवरेज पैकेज की बात करें तो यार 18 लाख तक जाता है और हाईएस्ट पैकेज की बात करें तो 55 लाख तक जाता है। अगेन नंबर 2 पे इसके आने के बहुत सारे रीजन्स हैं, सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन है इसके प्लेसमेंट जो आप देख सकते हैं। नंबर 1 पे नो डाउट सबको पता ही होगा और सबने गेस कर लिया होगा कि ट्रिपल आई टी हैदराबाद ही होने वाला है। N I R F ranking 39, कॉलेज फ़ीस जो हमारी बैठती है वो टू लाख के आसपास बैठती है। हाईएस्ट पैकेज बहुत बढ़िया है इसका, कई कई IIT से आगे आता है जो कि सेवेंटी लाख तक जाती है और कई केसों में बहुत ज़्यादा जाता है, ठीक है। अप्रोक्सीमेट डाटा मेरे पास नहीं है, लेकिन फिर भी मैं हाईलाइटेड डाटा आपके पास शेयर कर रहा हूँ। कट ऑफ की बात करें यार तो यार 250 से 275 मार्क्स अगर आपके JEE MAINS में बन रहे हैं तो आपको ये कॉलेज मिल सकता है, ठीक है। अगेन इसका कट ऑफ काफ़ी देखिए कितना लो जाता है और ऊपर से इसमें कोई भी कैटेगरी वाइज ऐसा कुछ नहीं है, रिजर्वेशन और कास्ट सिस्टम, तो इसमें जनरल रैंक ही काउंट होता है। तो guys thank you for watching this video, hope hope this will helpful to you.